नमबर सेवन नमेरिकल के अंदर वो हमसे यह कह रहा है कि एक बॉय है स्टेंडिंग 10 मीटर फॉम ए बिल्डिंग तो अब यह मैंने एक बिल्डिंग बनाई है इस बिल्डिंग से कितने डिसंस के उपर है तो मैं यह बना रहा हूं कि यह एक लड़का है और यह building से 10 मीटर के distance के ओपर है तो मुझे बताइए यह horizontal distance का x नहीं कलाता तो यहां से लेकर यहां तक की distance लड़के जो distance है horizontal distance building से ये इसको मैंने X represent करती है हम horizontal distance को X कहते हैं ठीक है और वो 10 meter है अब वो कहा कर रहा है वो एक ball को फैंक रहा है इस छट के उपर तो वो कह रहा है कि can just barely reach the roof 12 meter above him अब ये जो छट है इससे इसका जो distance है vertical distance ये है 12 meter का ठीक है यानि ये यहां से लेकर ground तक का जो distance है हमारे पास वो कितना है 12 meter का तो यहां से एक ball फैंकता है और वो ball सीधी चली जाती है इस छट के उपर can just barely reach the roof का मतलब है कि बस यहां तक इस तरीके से पहुँचती है आपने देखा हो का आम तरो पर यह होता है जिसका मतलब can just barely reach the roof ठीक है तो यहां से यहां तक पहुच पाई ball तो अब वो हमसे यह कह रहा है कि अजब वो optimum angle फैंकता है जितना वो maximum angle बना सकता है जिस angle से ball यहां पर पहुच जाए अब वो कह रहा है कि find the initial velocity component of the ball initial velocity का मतलब यह है कि V not और उसके component का मतलब है X भी बताना है और हमें V not Y भी बताना है यह दो values हमने मालूम करनी है अच्छा देखिए अब तक जो हम projectile में numerical करते हैं वो इस तरह के से करते हैं कि किसी building से हम object को नीचे फैंकते थे आज उसने ज़रा reverse sense में दे दिया कि ball नीचे से उपर जा रही है तो कोई भी चीज़ चैंज होए उपर से जितना time नीचे आने में लगता है नीचे से उत्रही time उपर जाने में लगता है यह दोनों बाते अच्छी तरीके से जहन में बिठा लीजिए अब अगर यह बात ठीक है तो सबसे पहले हम V0X मालूम करने जाते हैं कि V0X क्या होगा तो V0X is equal to question mark ठीक है हम जानते हैं कि V0X और X की value में given है आप देख सकते हैं तो X का और V0X की relation में हमने एक formula पढ़ा है जो कि है X is equal to V0XT अगर आपको याद हो तो इसको equation number 1 का नाम दे दिए इस formula में हम V0X मालूम कर सकते हैं अगर हमें X और T मालूम हो ठीक है तो क्या मुझे X मालूम है यस मुझे तो X मालूम है लेकिन T हमें मालूम है कौन सा time जितने time में ये ball नीचे से उपर पहुंची है या जितने time में बाल उपर से नीचे आई जितने time में बाल स्ट्रेट नीचे आती है तो मैं ये स्ट्रेट नीचे आने का time calculate कर सकता हूं और मैं कैसे calculate कर सकता हूं वह formula मुझे आता है और वह formula कुछ इस किसम का है कि जो T है वो बराबर होता है under root कितनी height से हमने ball को फैंका है उसको y कहते हैं या h करने और उसको हम divide करते हैं किस से 4.9 से अगर यह बर ठीक है तो आपने root लगाया और जो height आपके पास वो कितनी है 12 है तो आपने इसको लिखा 12 divided by 4.9 तो यहां से आपके पास time आजागा और यह time आपके पास आता है 1.564 second ठीक है अब यह उठागे put कर दीजिए equation number 1 में हम directly जवाब calculate करने काबिल होगे तो so equation number 1 implies that equation number 1 से मुझे v naught x निकालना है तो t equation के तरह multiply है वहाँ जाकि divide हो जाएगा तो x divided by t x आपके पास कितना है class आप देख सकते हैं आपको पर 10 लिखा हुआ है और इसको आप divide कर दीजिए 1.564 से तो calculator में रखिए तो यह जो answer आजएगा आपको बस v naught x का यह आ रहा है 6.39 मेरे पास आ रहा है जो के approximately equals to 6.4 meter per second है जो के हमारी किताब में लिखा हुआ है ठीक है अब मैं मालूम करने जा रहा हूँ v naught y तो मुझे बताएगे v naught y में कैसे मालूम करूँगा अगर आप देखें तो diagram में मुझे y given है और मुझे v naught y निकालना है तो इन दोनों की कोई relation अगर आपको याद हो तो वो कौन से आपके जहन में आती है वो relation यह आपके जहन में आती है कि y का formula है v naught y t minus half g t square बस इस formula में जरब values को रखें automatically solve वोना शुरू हो जाएगा देखिए y मेरे पस कितना है 12 मेरे पस given है is equals to v naught y मुझे मालूम करना है vertical component of the velocity time में already मालूम कर चुका हूँ time यह देखिए कितना है 1.564 तो यह मैं time यहापर put कर देता हूँ so this become 1.564 और minus उसके बाद मेरे पस क्या है 1 upon 2 g की value होती है 9.8 multiply by time है मेरे पस 1.564 और उसके उपर square apply कर दीजिए ठीक है तो यह 12 is equals to 1.564 और साथ में v naught y मेरे खाल है असान किसम की बात है multiply form में मैंने इन दोनों को लिख दिया ठीक है अच्छा जी minus 1.564 का square calculate कीजिए और उसको फिर 9.8 से multiply कर दीजिए और divide कर दीजिए 1 upon 2 से तो यह पूरी value calculator में रखने पर जो जवाब मेरे पस आता है वो मेरे पस तक्रीबान आ रहा है 11.985 यह मेरे पस आ रहा है अब यह 11.985 जो यह 1.564 V0Y क्या खेल है अगर मुझे V0Y मालूम करना है तो यह जो 1.564 है multiply हो रहे question दुसी तरफ जाके divide हो जागा so मैं इसको divide कर देता हूँ 12 plus 11.985 divided by 1.564 so that gives me the value of the V0Y and V0Y become सारा calculator में रखने पे यह बन जाता है 15.33 and the unit is a meter per second तो इसलिके से numerical solve हो जाएगा